Assalamu Walecum friends, welcome back to my channel HeenaHealth. Friend, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही ज़रूरी जानकारी लेकर आई हूँ। अगर आप ट्राई कर रहे हैं कंसीव करने के लिए तो ये जानकारी होना आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वरना आप कुछ ऐसी मिस्टेक कर सकते हैं जिसकी वजह से आपको ज़िंदगी भर इसका दुख हो सकता है। फ्रेंड, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाली हूँ, अगर आप pregnancy test करते हैं, आपके पीरियड मिस हो गए और आपने pregnancy test किया और वहाँ पे नेगेटिव आ गया, तो क्या चांसेस है आपके प्रेग्नेंट होने के और क्या आपको गलतियाँ नहीं करनी चाहिए, वो मैं आपको चीज़ इस वीडियो में बताऊंगी। ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल होने वाला है, एक सच्चा वाक्य भी आपके साथ में शेयर करने वाली। तो चलिए friend, without wasting any time आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो अगर दिल से पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फ्रेंड, आज मैं आपके साथ में जो वाक्य शेयर करने वाली हूँ ये सच्चा वाक्य है, इसको पूरा देखना क्योंकि आप लोग भी ऐसी मिस्टेक कर सकते हैं और मैं नहीं चाहती कि आप ऐसी कोई भी मिस्टेक करें, इसलिए मैं ये वीडियो आपके साथ में शेयर कर रही हूँ। मेरी एक पेशेंट है जिन्होंने एक महीने पहले मेरे से ट्रीटमेंट लिया था। ट्रीटमेंट लेते हुए इन्होंने सारी चीज़ें अच्छी तरीके से फॉलो की और एक महीने में जब इनकी पीरियड की डेट थी वो मिस हो गई। पीरियड की डेट मिस होने के बाद में चार दिन ऊपर चढ़ गए। तो इन्होंने मुझे पूछा कि मैम क्या मैं pregnancy test कर सकती हूँ? तो मैंने इनको बोला जी हाँ, अब चार दिन हो गए हैं तो आप pregnancy test कर सकते हैं। इन्होंने pregnancy test किया तो वहाँ पे नेगेटिव आ गया। ये बहुत ज़्यादा रोने लगी, बहुत ज़्यादा परेशान हो गई क्योंकि इनको स्पॉन्डिलाइसिस का प्रॉब्लम था और बहुत ज़्यादा कंडीशन वर्स थी। कंसीव करना भी थोड़ा डिफ़िकल्ट था इनके लिए। डॉक्टर ने तो आई यू आई आई वी एफ तक करवाने का कह दिया था, लेकिन इनको नेचुरली कंसीव करना था, इसीलिए वो मुझसे ट्रीटमेंट ले रही थी। लेकिन एक महीना सारी चीज़ें अच्छी तरीके से शिद्दत से फॉलो करने के बाद भी जब उन्होंने वहाँ पे नेगेटिव रिजल्ट देखा तो ये बहुत ज़्यादा परेशान हो गई और रोने लगी। उसके बाद में इन्होंने मुझे पूछा अब मैं क्या करूँ मैम? तो मैंने इनको बोला कि आप अपने पीरियड को नेचुरल तरीके से आने दीजिए, जब पीरियड आपका आ जाएगा उसके बाद में आप सारी टिप फिर से स्टार्ट कीजिए। फिर इन्होंने दूसरे दिन मुझे फिर से टेक्स्ट किया कि मैम क्या मैं आपकी अजवाइन जीरा ड्रिंक ले सकती हूँ ताकि मेरे पीरियड आ सके, या फिर पीरियड की मेडिसिन ले लूँ क्योंकि मुझे अब तक पीरियड नहीं आए हैं। तो मैंने इनको बोला जी नहीं, ना ही आप मेडिसिन लेंगे और ना ही अजवाइन जीरा ड्रिंक लेंगे, क्योंकि अजवाइन जीरा ड्रिंक भी पीरियड को लाने में हेल्प करता है और पीरियड की अगर मेडिसिन आप खाते हैं तो आपको पाँच दिन के बाद पीरियड आ जाते हैं। तो मैंने मेरी पेशेंट को यही कहा कि आप वेट कीजिए, नेचुरल तरीके से आपको पीरियड आ जाएगा। जब हर महीने आपको पीरियड नेचुरली आ जाता है तो अभी आपको मेडिसिन खाने की कोई ज़रूरत नहीं है, नेचुरली ही आपको पीरियड आ जाएगा। उसके बाद में इन्होंने वेट किया फ्रेंड, और फाइनली जब इनके हस्बैंड को थोड़ा सा अंदर से फीलिंग हुई, इनके हस्बैंड ने मेरी ये पेशेंट को कहा कि आप pregnancy test कर लो, मुझे ऐसा अंदर से फील हो रहा है कि शायद आप प्रेग्नेंट हैं।
फिर मेरी इस पेशेंट ने मुझे बिना पूछे ही pregnancy test किया और वो पॉजिटिव आया। इवन मैं भी कुछ शौक हो गई कि पॉजिटिव कैसे आया। जब चार दिन के बाद उन्होंने अपना pregnancy test किया, वहाँ पे नेगेटिव आया और दो दिन के बाद में वो सीधा पॉजिटिव आ गया। बहुत ज़्यादा ये खुश हो गई थी। इन्होंने डायरेक्टली मुझे कॉल किया कि मैम पॉजिटिव रिजल्ट है करके। फिर मैंने इनको एक ही चीज़ कही कि आप फिर से कल एक बार टेस्ट करो, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारी जो किट होती है वो एक्सपायरी होती है या अच्छी तरीके से काम नहीं करती। तो मैंने मेरी पेशेंट को यही कहा कि नेक्स्ट डे फिर से pregnancy test कीजिए। तो मेरी ये पेशेंट ने मेरे इंस्ट्रक्शन अच्छी तरीके से फॉलो किए, दूसरे दिन फिर से pregnancy test किया और वो पॉजिटिव आया। अभी मेरी ये पेशेंट प्रेग्नेंट है फ्रेंड सक्सेसफुली, जिनकी सारी उम्मीदें टूट चुकी थी वो नेगेटिव टेस्ट देख के। तो फ्रेंड आप लोग ये गलती बिल्कुल भी ना करें, इसलिए मैं ये वीडियो बना रही हूँ। देखिए, जब भी आपकी पीरियड मिस हो जाती है ना, तो तुरंत pregnancy test अगर आप करते हैं और वहाँ पे नेगेटिव आता है तो घबराइए बिल्कुल ना, और कोई भी तरह की मेडिसिन या फिर अजवाइन जीरा ड्रिंक बिल्कुल ना लिए या फिर कोई होम रेमेडी भी इस्तेमाल ना करें पीरियड को लाने के लिए, क्योंकि कहीं ना कहीं संभावनाएं होती हैं कि आपको प्रेगनेंसी कंसीव हो गई है। देखिए, सबके अंदर ज़रूरी नहीं है कि एक ही दिन ओवुलेशन हो, एक ही दिन प्रेगनेंसी कंसीव हो। बहुत सारी महिलाओं में लेट ओवुलेशन होता है, जिस कारण से आपके अंदर जो भ्रूण तैयार होता है वो लेट से यूट्रस की लाइनिंग में अटैच होता है। और फ्रेंड, जब वो यूट्रस की लाइनिंग में अटैच हो जाता है तो वो एचसीजी नाम का हार्मोन प्रोड्यूस करता है। तो जब तक वो अटैच हुआ ही नहीं है तो वो हार्मोन कैसे प्रोड्यूस करेगा? और जब आप pregnancy test कर लेते हैं, आपके पीरियड मिस हो जाते हैं, तीन चार दिन के बाद आप pregnancy test करते हैं, नेगेटिव आता है, वो इसलिए क्योंकि आपकी बॉडी में उतना एचसीजी नाम का हार्मोन नहीं होता है, क्योंकि आपका लेट ओवुलेशन हुआ होता है। ये चीज़ का हमेशा ध्यान देना ज़रूरी नहीं है कि सबका एक ही दिन ओवुलेशन हो, बहुत सारी महिलाओं का लेट ओवुलेशन भी होता है। तो आपके अंदर जो भ्रूण तैयार हुआ होता है वो लेट से यूट्रस की लाइनिंग में अटैच होता है, तो वो जब अटैच होता है ना तभी ही वो एचसीजी नाम का हार्मोन प्रोड्यूस करता है। तो जब वो प्रोड्यूस करेगा तभी तो आपकी pregnancy kit में दो लाइन आएगी। ये चीज़ हमेशा ध्यान देना फ्रेंड, अगर pregnancy test आपको करना है तो पीरियड मिस होने के दस दिन के बाद आप करेंगे। ये क्यों, मैं वो भी आपको बता देती हूँ, क्योंकि जल्दी pregnancy test करने से क्या होता है, कभी-कभी नेगेटिव टेस्ट भी पॉजिटिव आ जाता है और पॉजिटिव टेस्ट भी नेगेटिव आ जाता है, क्योंकि हमारी बॉडी में बहुत ज़्यादा हार्मोन्स चेंजेस होते हैं। ठीक है, इसलिए कभी भी आपकी पीरियड की जो भी डेट है ना, उसके दस दिन बाद आप pregnancy test करें। अगर जल्दी भी आप कर रहे हैं ना, तो एक चीज़ का ध्यान दीजिए, अगर नेगेटिव आता है तो कोई भी तरह की मेडिसिन या कोई भी होम रेमेडी इस्तेमाल ना करें ताकि आपके पीरियड आए, वरना जो बच्चा रुका है वो भी मिसकैरेज हो सकता है। ये आप बहुत बड़ी गलती कर सकते हैं फ्रेंड। ये वीडियो बनाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था ताकि आप लोग ये गलती से बच जाए।
मेरी ये जो पेशेंट थी वो भी ये गलती करने जा रही थी, वो मेडिसिन या फिर वो अजवाइन जीरा ड्रिंक लेने जा रही थी तो उससे उनका मिसकैरेज हो जाता। लेकिन एट दी एंड उन्होंने मुझसे बात की तो मैंने उनको वही बोला कि आप कुछ भी नहीं इस्तेमाल करेंगे, नेचुरली पीरियड आने दीजिए। और फाइनली उनका टेस्ट पॉजिटिव आया है और अभी वो फाइनली प्रेग्नेंट भी है। तो फ्रेंड ये चीज़ का हमेशा ध्यान दीजिए, pregnancy test करने के लिए सबसे अच्छा समय होता है जब आपका पीरियड मिस हो जाता है तो 10 दिन के बाद pregnancy test करें। अगर लेट भी ओवुलेशन हुआ है तो 10 दिन के अंदर अंदर आपकी बॉडी में एचसीजी बन जाता है तो वो पॉजिटिव टेस्ट आ जाता है। 10 दिन के बाद या 15 दिन के बाद टेस्ट करने पे अगर नेगेटिव आ रहा है तो आप कोई भी तरह की मेडिसिन या फिर कोई भी तरह की होम रेमेडी ट्राई कर सकते हैं हैज़ल फ्री होके। लेकिन जल्दबाजी में कोई भी तरह का ऐसा स्टेप ना उठाए जिसकी वजह से आपको प्रॉब्लम आगे हो। और फ्रेंड मेरी ये पेशेंट ने प्रेगनेंसी कंसीव की है विदाउट एनी सिम्टम। आप लोग यकीन ही नहीं मानेंगे जब इनका pregnancy test पॉजिटिव आया, ना मैंने यकीन माना ना इनके घर वालों ने माना, क्योंकि इनको कोई भी प्रेगनेंसी सिम्टम नहीं दिख रहा था। इवन इनका दो बार नेगेटिव टेस्ट भी आ चुका है, लेकिन फाइनली जब इन्होंने दो दिन का गैप देके pregnancy test किया तो दो बार इनका pregnancy test पॉजिटिव आया। ये एक्चुअल में प्रेग्नेंट है विदाउट एनी सिम्टम्स। तो ये भी चीज़ अपने ध्यान में ज़रूर रखें। ज़रूरी नहीं है अगर आपने प्रेगनेंसी कंसीव कर ली है तो आपको सारे सिम्टम नज़र आए, विदाउट एनी सिम्टम भी आप प्रेग्नेंट हो सकते हैं। अगर फ्रेंड आप लोग चाहते हैं कि pregnancy test करने का क्या सही समय है, कैसे करना है जिससे आपका 100% pregnancy test पॉजिटिव आए, तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं इसके ऊपर भी ज़रूर वीडियो बनाऊंगी, क्योंकि अक्सर मैंने देखा है बहुत सारे लोग ये गलतियां कर रहे हैं जिसकी वजह से उनका पॉजिटिव टेस्ट भी नेगेटिव हो जाता है। ठीक है, आप प्रेगनेंसी कंसीव कर लेते लेकिन ऐसी गलतियां कर देते जिसकी वजह से मिसकैरेज हो जाता है और फिर आप लोग स्ट्रगल करते कंसीव करने के लिए, उसके बाद होता ही नहीं है कंसीव। तो प्लीज़ ऐसी कोई भी गलती ना करें। ये वीडियो सिर्फ आप लोगों के लिए ही बनाया है मैंने, ताकि फ्रेंड आप लोग ऐसी कोई गलती ना करें, क्योंकि एक महिला बहुत मुश्किलों से प्रेग्नेंट होती है। तो मैं नहीं चाहती कि आपकी प्रेगनेंसी ऐसी ज़ाया हो जाए। अगर आपको ये वीडियो दिल से पसंद आए तो फ्रेंड इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो ताकि हर एक महिला तक ये पहुँचे, क्योंकि हर एक महिला अपनी ज़िंदगी में कभी ना कभी तो pregnancy test करेगी, तो ये गलती वो ना करे, उसको इसके बारे में नॉलेज होना ज़रूरी है। वीडियो अगर आपको दिल से पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले फ्रेंड। अगर आप लोगों को pregnancy test के ऊपर वीडियो चाहिए कि कैसे करना है, किस तरीके से करना है, सही प्रोसीजर क्या है, तो मुझे बताइए, मैं इसके ऊपर भी वीडियो बनाऊंगी इंशाल्लाह। तो फ्रेंड आज के लिए बस इतना ही, मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।